Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट वीक के लिए बेस्ट फाइव Swing Trading के स्टॉक्स की लिस्ट, जिनके अंदर आपको मैं बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, टारगेट क्या रखना है और आपका स्टॉप लॉस क्या रखना है। तो मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी भी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती है। आप हमसे वहाँ पे अपने ट्रेड के बारे में सवाल भी पूछ सकते हो, उनका जवाब भी आपको जरूर से जरूर मिलेगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो स्टॉक्स हैं उनकी लिस्ट के ऊपर। तो जो सबसे पहला स्टॉक हमने चुना है वो है टानला प्लेटफॉर्म, ठीक है। इसके रिजल्ट्स हैं वो अच्छे आए हैं और यहाँ पे आप देखोगे कि ये वाला जो स्विंग है इसके पास में थोड़ा सा इसने वापस नीचे के साइड में प्रॉफिट बुकिंग की है। तो यहाँ पे आपको ध्यान क्या रखना है कि ये वाला जो स्विंग एरिया है इसको अगर ये निकालेगा, ठीक है, तो ही आपको एंट्री करनी है। ये जो स्विंग एरिया है वो आपको क्या ध्यान रखना है, मैं लेवल्स आपको बता देता हूँ, उसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ एक बार। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये वाला जो स्विंग एरिया है यहाँ पे आपके सामने जो टानला प्लेटफॉर्म का जो एंट्री लेवल है, मैं थोड़ा सा ये जो स्विंग एरिया है वहां पे एक रेजिस्टेंस होगा, लेकिन इसके अंदर 15 मिनट का एक थोड़ा सा रेजिस्टेंस जोन है, वो अगर निकल जाएगा तो आपको एंट्री कर लेनी है, ठीक है। 1090 का लेवल है जहां पे आपको एंट्री करनी है और 1123 का आपका पहला टारगेट होगा, 1150 दूसरा टारगेट रखना है और 1190 आपको तीसरा टारगेट रखना है। स्टॉप लॉस आपको 1070 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा फर्स्ट स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो सेकंड नंबर का स्टॉक है वो है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट। इसके अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो ऑल टाइम हाई था वहां से थोड़ा सा वापस आया है और नीचे आकर के वापस ये वाली जो कैंडल बनी हुई है ये काफी अच्छी एक नीचे के अंदर सपोर्ट जोन के एरिया में बनी हुई है, तो इसको हैमर कैंडल बोलोगे। इसका एक्टिवेशन हो चुका है। वापस अगर ये लेवल मैं आपको बताना चाहूंगा कि 902 का ये निकलता है तो इसके अंदर आपको एंट्री कर लेनी है। इसके अंदर आपको यहाँ पे स्विंग के टारगेट हैं वो रखने हैं। यहाँ पे ये वाला जो 917 का एक पहला टारगेट रखना है और इसके बाद में लगभग 927 ये हमारा एक नेक्स्ट टारगेट होना चाहिए। यहाँ पे स्टॉप लॉस आपको 898 के ऊपर लगा के रखना है, 898 के ऊपर लगा के रखना है। इसके बाद में जो नेक्स्ट नंबर का स्टॉक है वो है KPIL, Kalpataru power project, ठीक है। और KPIL के अंदर आपको यहाँ पे एंट्री कैसे करनी है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप देखोगे कि ये वाला जो स्विंग एरिया है इसको पास करके इसने थोड़ा सा एक दिन यहाँ पे करेक्शन की और ऊपर निकलने की पूरी कोशिश कर दी है। आज निकल भी गया था, लेकिन 2-3 दिन की छुट्टियां हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हुई है वापस से। आपको लेवल देता हूँ 713 का, यहाँ पे आपको एंट्री कर लेनी है और यहाँ पे आपको टारगेट रखना है 732 का पहला टारगेट और 764 का दूसरा टारगेट। स्टॉप लॉस आपको 690 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये कल्पतरु पावर KPIL इसका सिंबल हो गया है। तो ये हो गया हमारा थर्ड नंबर का स्टॉक। इसके बाद में हमने जो फोर्थ नंबर का स्टॉक चुना है वो है टीटीके प्रेस्टीज। टीटीके प्रेस्टीज के अंदर भी देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी एक चार्ट पैटर्न बना हुआ है। वीकली चार्ट में आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आपको दिखेगा, थोड़ा सा ये स्लो हो गया है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये जो चार्ट पैटर्न बना हुआ है इस चार्ट पैटर्न के थ्रू ये जो हमारी ट्रेंड लाइन अपर साइड की है उसकी तरफ जाने वाला है, ठीक है। अब ये थोड़ा सा रुक के जाता है या नहीं रुक के जाता है, जैसे मैंने आपको पहले भी कई बार बोला था, लेकिन यहाँ पे अच्छी खासी इसने ऊपर के साइड में जो चाल है वो चल चुका है। तो यहाँ पे 814 का जो लेवल है वहाँ पे आपको एंट्री कर लेनी है। 825 आपका पहला टारगेट रखना है, 855 आपका दूसरा टारगेट रखना है और यहाँ पे स्टॉप लॉस आपको 805 के ऊपर रखना है। 805 या 800 का भी रख सकते हो, 800 का भी रख सकते हो। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है Swing Trading के लिए वो है कोटक महिंद्रा बैंक। इसके रिजल्ट्स हैं वो कल आने वाले हैं, कल आ चुके हैं, तो रिजल्ट्स को भी देखना है। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान क्या रखना है कि ये सपोर्ट एरिया में है और ये जो चैनल बना हुआ है उसी के अंदर ये काम करता है। अभी एकदम चैनल के डाउन साइड एरिया में है तो ऊपर जाने के पूरे चांसेस हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, ये जो ग्रीन कैंडल है इसका हाई है, ठीक है, 1775 का, तो उसको निकाल देता है तो आपको एंट्री कर लेनी है। 1797 आपका छोटा सा पहला टारगेट होगा और 1820 आपका दूसरा टारगेट होगा, ठीक है। इसके बाद में जो आपको स्टॉप लॉस लगा के रखना है 1755 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हो गए बेस्ट फाइव स्टॉक्स की लिस्ट जिनके अंदर आपको नेक्स्ट वीक क्या करना है, स्विंग ट्रेड है वो प्लान करना है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर से जरूर बताएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.